जब भी हमें लगता है जो भी हो रहा है ये गलत है चीजे सेंस नहीं बना पा रही लाइव में कुछ सेंस नहीं है तो आदमी भटक जाता है खुज से हार जाता है इसी थीम को ले कर आज ही हमारी मूवी आती है जिसमें गलटगी एक गैंग्स्टर के प्यार में बढ़ती है इसके आगे क्या होता है कि हमारी आज की मूवी Lost Girls and Love Hotel ये 2020 की एक थ्रिलर ड्रामा मूवी में हम देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से मेले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हो अगर आप कोई वीडियो चलागता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करतीजे इसे चानलों को बहुत सपोर्ट मिलता है बिने किसी तरीके एक्स्पलेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में क्यारेक्टर को इसका नाव है मार्गरेट इसे एक टरनल से जाते होए देख सकते है यह बहुत ही टरंग है और उसका कोई पीछा कर रहा था उसने सिगरेट निकाली तो उस सिगरेट को जलाने के लिए वो आदमी उसके पास आ गया था उसे कहती है मुझे होटेल लेकर चलो यह सिंग यही खतम होता है और कुछ दिन पहले के फ्लैश बैक में अब हमारी मुवी चलेगी मार्गरेट हम से कहती है कभी-कभी मुझे लगता है किसी भी स्टोरी को एक हैपी एंडिंग नहीं है चीज़े बहुत ही मैसी है और वो सेंस नहीं बना पाती है मार्गरेट एक फ्लाइट अटेंडन्स के स्कूल में पढ़ा दिया उसका जॉब जापान में है तो वहाँ की लड़कियों को सही तरीके से चीज़े प्रनाउंस करना सिखा दिया वो कल रात बहुत ही जादा ड्रंग हो गई थे और हैंग ओवर होकर ही अपने जॉब पर आई उसके एक स्टूडरंट है जो से आज़े टीचर बहुत पसंद करती है वो स्टूडरंट उसे कहती है कि तुमारा आउटफिट बहुत अच्छा है कल रात मार्गरेट जब बहार गई थे उसने जो कपटे पहने थे वो ही पहन कर यहाँ आई हुई है इसका मदलब है रात बहुत घर ही नहीं गई यही टॉरेट में जाकर अपना आउटफिट वो चेंज कर लेती है यहाँ की बॉस नहीं यह सब नोटिस किया उसे बुचा यह तुम ठीक हो मार्गरेट कहती कि मैं ठीक हो और फिर वो अपना जॉब कंटिनू करती है मार्गरेट एक छोटे से स्टूडियो अपार्मेंट में अकेली रहती है हर रात अपने फ्रेंज के साथ बार में हैंग आउट करती है उसके एक फ्रेंड का नाम है अग्नस और दुसरे का लियम यह आज रात भी बार में ड्रंक होकर उससे कह रही थी कि एक्च्छल में ड्रंक होना कैसा होगा यानि कि इतना ड्रंक कि आप चल फिर भी ना पाओ इसके बाद जब वो टॉलेट गई तो वहाँ एक आदमी से टक रहे उसके साथ ही वो इंटिमेट हो जाती है बाद में उसने अपने फ्रेंज को जॉइन किया ये फिर से ड्रंक हो है रात में जब मारगरेट और उसका फ्रेंड लियम अकेला था लियम उसे बुच्छता है कि तुम कभी मुझे क्यों ने डेट करती है तुम कभी मुझे भी कही लेकर जा सकती हो वो उसके पास आ गया था मारगरेट कहती है कि मैं तुम्हें as a brother देखती हो यही रस्ते पर उसने हमारे और एक main character को notice किया जिसका नामी यकुजा मारगरेट ने कहा उसके life में उसने देखा हुआ यकुजा इस सबसे beautiful आदमी है यही चीज वो बाद में movie में भी कहती है यकुजा भी उसे notice करता है signal खतम हुआ और यह दोनों अपने अपने रास्ते चले गए बहुत रात हो चुकी थी उसके friends घर उपर चले गए पर वो घर नहीं गई अलग जगा पर जाकर फिर से trunk होने लग गई इसी बार में वो किसी और आदमी से मिलती है दोनों ने एक दूसरी को देखकर smile किया और वो फिर उसे directly hotel लेकर आया यह दोनों intimate हो रहे थे तो Margaret कहती है कि इससे मुझे bond करो यानि कि उसके हाथ पर पट्टिया इस सरा की चीज़े उसे अच्छे लगती है या आदमी उसे hurt नहीं करना चाता था यह नहीं कर सकता तो वहाँ से चला जाता है Margaret आज रात भी घर नहीं गई थी तो वैसे ही अगले दिन अपने जॉब पर आई पूरी तरीके से hangover थी वो सही से चल भी नहीं पा रहे थी उसके बॉस ने देखा तो कहती है कि आज तुम्हारी तबियट ठीक नहीं है क्योंना तुम घर चली जाओ Margaret फिर washroom गई तो उसके पास उसके बॉस आती है तो कहती है कि तुम्हें पता है कि मैंने तुम्हें जॉब पर क्यों रखा था Margaret को नहीं पता उसे समझाती है कि जब मैं यंग थी तो तुम्हारी तरह हुआ करती थी Margaret को यह बिलियू नहीं होता क्योंकि उसके बॉस अब पर्टिकुलर लगती है उसके बॉस कहती है मेरा हस्वन नहीं है मेरे कोई बच्चे नहीं है सब लोगों को बता है कि मैं बहुत सैड हूँ मैंने मेरे लाइफ में कितनी भी मिस्टिक की हो पर फिर भी इन लड़कियों को में कुछ सिखा सकती हो वो Margaret को कुछ सही करने के लिए इंस्पार कर रही थी इसके बाद Margaret एक बुक स्टोर में आई यहावर एक पेंटर की बुक को देख रही थी जहावर सब न्यूड्स पेंटिंग बनाई हुई थी अचानक से यहाँ उसे यकुजा मिलता है वो उससे बुच्चता है क्या थुम्हें आर्टिस्ट पसन है वो कहती है कि हाँ कहता है कि मुझे भी इसके बाद डारेक्ट ले यह दोनों होटेल में आयो हुए हम देख सकते है जैसा मागरेट चाहती थी उसका हाथ वेगरा बानकर इंटिमेट होना उसी तरीके से यकुजा उसके साथ इंटिमेट हो जाता है वो उससे कहता है यह प्लीज ऐसा मत समझना यह बहुत ही गलत आत्मी हूँ मागरेट कहती है कि मैं नहीं समझूंगे अगली दिन जब वो अपने जॉब पर थी तो उसकी बहुत पुश्टी है यह यह सब चीज़े तुमें सिरी लगती है कहती है एक्चुल मुझे जॉब करने में मज़ा आता है उसे फ्लाइट अटेंडन्स को रोल प्ले करकर बताना होता है यहनि कि छोटा सवे भी यह और एक टेरिस्ट कि किस तरह से भीएव करेंगे यह सब उसे रोल प्ले करकर दिखाना होता है उसे अपने अलावा और कोई बनना अच्छा लगता है उसका जॉब जब खतम हुआ तो नीचे ही यकुजा उसका वेट कर रहा था वो गहता है कि जादा वरी मत करो हम सिर्फ डिनर के लिए जा रहे है वो उसे रिजिनल जापने इस रेस्टराण में लेकर गया जहावर उन्हें अपने शूज निकाल कर वैसे ही अंदर बैटना होता है मागरेट ने अपने शूज निकाले पर उसके सौक्स फटे होये थे पूरी डिनर तक उसे अंकमफटेबल ना लगे तो इसलिए यकुजा उसे एक अलग रेस्टराण में लेकर आता है वो उसे बुच्छता है कि तुम जापान में क्यों हो वो गयती है मुझे अकेला रहना था वो ऐसे तो लोगों से दूर नहीं रहना चाहती सिर्फ अपनी कंट्री से अपने सराउंडिंग से दूर रहना चाहती थे ये बात ही कह रहे थे तभी पीछे से एक आदमी ड्रंक हो गया था वो मागरेट से आकर टकरा गया इस वज़े से वो ज़रा अनकंफोर्टेबल हो गए और वाश्रूम जाकर आई जब वो वापस आई तो शोर शराबा करने वाले लोग वहाँ से चले गए थे एक्शुल में यकुजा एक गैंस्टर है तो उसने इन्हें बाहर निकाला था वो मागरेट से कहता है कभी-कभी लोग तुमें डिस्टब करते है इसे वज़े से उनसे तुमें दूर रहना पड़ता है ये फिर होटेल में जाकर इंटिमेट हो जाते है मागरेट एक गुजा से पोशती है कि तुमें मुझे में पसन क्या है ये खुजा कहता है तुम बहुत ही स्पेशल हो तुम जल्दी से खुश नहीं होते है तो एक चैलेंज के तरह लगता है एक गुजा पोशता है कि मैं पागल हो रही हूँ उसकी फ्रेंड पूछती है क्या यह योकुजा की वज़े से है प्यार और पागलपन में जादो कुछ डिफरंस नहीं होता मागरेट कहती है कि उसकी शादी होने वाली है उसके फ्रेंड को उसके लिए बुरा लगा उसने कहा कि लाइफ एक राइड है इसका तुम मजा लओ मागरेट को अच्छा फिल कराने के लिए वो एक बार में लेकर गए मागरेट को अपनी जॉब पर लेड़कों को सिखाना यह मजा आने लग गया था जब योकुजा और वो फर्स टाइम मिले थे जो बुक वो पढ़ रही थी यही बुक योकुजा उसे गिफ्ट करता है मागरेट को देखकर अच्छा लगा वो इसी बुक में एक होटेल का कार्ड है यहाँ पर जाकर यह उसके साथ इंटिमेट हो जाती है मागरेट को योकुजा एक गैंस्टर है यह बहुत इंट्रेस्टिंग लगता है वो कहती है क्या कभी तुमें कोई फिंगर काट कर as a gift देता है योकुजा कहता है कि अगर किसी ने गलती की और हम चाहते हैं पुरी लाइफ में उसे गलती याद रहे तो as a punishment उसे उसकी फिंगर काटना पड़ता है इसके बारे में योकुजा जादा बात ने करना चाहता था वो मागरेट से बहुचता है तुमारी फैमिली कहा है उसके मदर और फादर इन दोनों की डेत हो चुकी है उसका एक ब्रदर है जिसे अपने दिमाग में आवाजे सुनाएं देती है जो पास रहे अपना गहे ऐसा उसके लिए कोई भी नहीं है वो उससे बुच्छती है क्या तुम अपनी वाइब से प्यार करते हो यह खुजा कहता है को एक responsibility है आफ लाइफ में कभी भी अकेला नहीं रह सकते है लोग, community इन सब चीज़ों की जरुवत पढ़ती है इसलिए उसने शादी की है इसके बाद यह दोनों फिर से intimate हो गए भुजा उससे पुच्छता है तो मैं बेड में इस तरीके के games खेलना क्यों अच्छा लगता है वो गहती है यही चीज़े है जो मुझे excite करती है नेकसिन में Margaret अपने friends के साथ hangout कर रही थी इसका एक friend है जिसका नाम है Liam उसकी girlfriend वहाँ पर आई इन दोनों की जोड़ी बहुत ही cute थी Margaret इने देखकर इनका मज़ाग लेने लग जाती है अगली दिन जब वो काम पर आ रही थी तो बहारी योकुजा खड़ा था उससे कहता है चलो हम कहीं चलते है Margaret को जौब पर जाना था वो नहीं आ सकती थी कहती है क्या हम कल नहीं जा सकते है पर योकुजा जित करता है तो अपना जौब डीच करकर वहाँ से चली जाती है उसके कुछ टूड़न्स ने ये सब देख लिया था ये दोनों ट्रेंस से एक जगा पर जा रहे थे योकुजा ने अपने बच्पन की कुछ फोटोस उसे दिखाए मारिट को बहुत क्यूट लगती है इसके बाद एक टिम्पल की ओपर एक ब्यूटिफल से नजारे की सामने उसे लेकर आया ये वह और एक दूसरे को किस करते है इसके बाद एक टिम्पल था जिसे गयते हैं कि बुद्धा स्रूम इस राग रूम में एक साइन बना हुआ था यहां आने से तुम फिर से रिबॉन होती हो तुम्हारे पास लाइफ से तुम्हारा कोई भी लिना देना नहीं है नीचे आने के बाद उसने उसे पूछा तुम्हें किस तरह से फील हो रहा है मागरेट को ऐसे कुछ अलग फिल नहीं हो रहा था यहां खुजा कहता है तुम्हें यह बाद में रियलाइस होगा ट्रेंड में मागरेट को नीन आ गई थी वो जब नीन से उठी तो यहां खुजा उसका जैकेट उसके पास छोड़ कर वहाँ से चला गया था जैसे के हमने देखा कि मागरेट कल अपना जॉब डीच करकर वहाँ से भाग गई थी इस बात से उसके बास बहुत ज़ादा गुस्सा थी उसने मागरेट का जॉब एक अलग इंस्टरक्टर को दे दिया है वो उसे आकर फायर कर देती है मागरेट कहती है कि मैं इससे अच्छा कर सकती हो बेटर बन सकती हो उसके बास कहती है कि तुमने मुझे नहीं तुमारी स्टूडर्न्स को डिसपॉइंट किया है वो उसे सही नहीं लगता उसने मागरेट को कहा कि तुम्हें बेटर बनना है तो कही और जाकर बनो Margaret बहुत रोती है कुछ दिनों से यगुजा ने भी उसे contact नहीं किया एक दिन उसकी friend उसके पास आई हुई थी वो अमेरिका वापस जा रही थी Margaret को बहुत पुरा लगा कहती है कोई भी अच्छी चीज कभी भी हमारे पास नहीं रहती सब अच्छी चीज़े कभी ना कभी खतम होने वाली है Margaret फिर अपने friend के साथ last time बार में आई Margaret ने उसे बोच्छा कि तुमने मुझे as a friend क्यों चूस किया था उसकी friend कहती है कि दुनिया में दो तरीके के लोग होते first जिने सब कोच आसानी से मिल जाता है दूसरे जो सब को छीन लेते है एक hunter की तरह होते है जब मैंने तुमें देखा था तभी मुझे पता चल गया था तुमें एक wolf की तरह हो एक hunter हो आज राद Margaret एक रैणनाम आदमी के साथ intimate हो गई अगले दिन जब वो स्टीट पर थी तो उसने योकुजा को notice किया योकुजा अपनी पूरी family के साथ था उसने यहाँ उसकी wife को भी देखा जब उसकी family चली के तो उसका वो पीछा करती है योकुजा एक building में inter हुआ था और Margaret उसे कही भी ढोन नहीं बाती है वही पर नीचे बेट कर रोने लग जाती है योकुजा ये सब चीज़े अपने कैमेरे से देख रहा था उसके पास आता है वो गयता है तुम्हें मुझसे दूर रहना चाहिए मैं तुमारी लिए सही नहीं हूँ Margaret कहती है कि मैं तुमारा secret बन सकती हूँ वो सिर्फ उसके साथ रहना चाहती है ये दोनों फिर intimate हो गए Margaret ने यहाँ I love you कहा यकुजा कोई बहुत अच्छा लगता है आज यकुजा ने जूबी किया इसका उसे बहुत पच्च्टा होता है Margaret को यहीं रहना था उसे जॉब नहीं थी एक रेस्टार्ण में जहाँ पर उसे स्ट्रिप करना पड़ेगा वहाँ वो जॉब ले लेती है बस नाइट वो जॉब पर आई वो उसे सही नहीं लगा वो खोदी बहुत जादा ड्रंक हो जाती है दुबा तक बाहरी रही और एक जगा पर बहुत रो रही थी हमने देखा था कि उसके फ्रेंड फिल की गल्ड फ्रेंड थी उसने उसे नोटिस किया वो उसे ब्रेकफास्ट के लिए बाहर लेकर आती है मागरेट उसे कहती है कभी-कभी मुझे सिर्फ अकेला रहना पसन आता है आज रात भी वो बहुत जादा ड्रंक हो गई सिटी में एक जगा पर पोस्टर लगा हुआ था कुछ लड़किया स्टीट से मिसिंग हो रही थी मागरेट आज भी ड्रंक थी मूवी के फस में हमने जो सीन दिखा था जिसमें मागरेट को एक स्टेंजर अप्रोच करता है वो उसे कहती है कि मुझे होटेल लेकर चलो ये स्टेंजर बहुत ही अजीब लग रहा था मागरेट उसे बता दी है उसे सबम्यूसी होना पसन है वो आदमी फिर उसे बेड़ से बान देता है वो आदमी उसे कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम ये सब करती हो तो स्पेशल हो ऐसा कुछ भी नहीं है वो गहता है कि मुझे इस तरह के होटेल पसन है वो जब यंग था तो एक लड़की को लेकर यहाँ आया करता था वो दोनों मास्क पहन देते मार्गरेट से यहता है कभी कभी लोग उनके रियल फेस के पीछे बहुत ही घटिया होते है मार्गरेट को रियलाइज हुआ कि शायद ये रात उसकी आखरी रात है उसे फिर से बुद्धा का टेमपल दिखा उसे लगा कि वो फिर से रिबॉन हो रही है वो आदमी उसे मार ही डालने वाला था तब ही वहाँ बर यकुजा आ गया वो मार्गरेट को बचा लेता है वो बिलिव नहीं कर पाई कि यहाँ एक्च्वल में यकुजा था वो उसे पुछती है या तुम मेरा पीछा कर रहे थे यकुजा अभी भी उसके लिए केर करता है तो हमेशा उसपर वो नज़र रख रहा था मार्गरेट कहती है तुम्हें कावड हो यकुजा भी ये मान लेता है क्योंकि हू अभी नीर्डेद एक्सप्रियंश हुआ है तो डिसाइड करती है कि अपनी life को फिर से सही तुरीके सी जीएगे वो changes लाएगी तो इसे वो फिर से अमेरिका जाने वाली है जाते जाते यकुजा को call करती है कहती है तुम सही थे बुद्धा के temple में जाने के बाद वुद्धा ने फिर से rebound हुई हू अपनी फ्लाइट में मार्गरेट ने अपनी स्टूडन को देखा जो फ्लाइट अटेंडन बन शुकी है उसे बहुत प्राउड महसुस होता है वो जो काम करती है वो कही न कहीं मैटर करता है मुवी के फस में उसने जो डायलोग कहा था वो ही डायलोग वो फिर से गहती है पर एक एडिशन के साथ मुझे लगता है कि कोई भी हैपी एंडिंग नहीं होती है लाइफ में चीज़े होती रहती है जो बहुत ही मैसी है कुझ भी सेंस बना नहीं पाती लोग उनकी लाइफ के अलग-अलग इवेंट्स को जोड़ते रहते एक स्टोरी बनाते है पर इससम मैटर नहीं करता अगर हम नोटिस करें तो ये सारी चीज़े बहुत ब्यूटिफूल है जो भी लाइफ में होता है इसमें ब्यूटि ढूंड सकते है मारगरेट अपनी लाइफ में पूरी तरीके से हार चुकी थे उसे यह गुजा से प्यार हुआ पर उसे वो भी नहीं मिला नियर डेथ एक्सप्रियंस होने के पाद उसे अपनी लाइफ चेंज करनी है जब उसने अपनी स्टुड़न को ऐस अटेंडन देखा तो उसे बहुत अच्छा लगा जैसे कि उसके बॉस ने कहा था कि मैंने लाइफ में बहुत सारी मिस्टेक की है पर इन मिस्टेक से मैं कुछ सिखा सकती हो यही चीज़ आके चलकर मारगरेट करेगी उसके लाइफ में जो भी चीज़े होती है इसमें उसने ब्यूटी ढूंड ली है इसे एक पॉजिटिव मैंसेज के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिवेशन आइकोन दाउने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवीज के साथ तो जब देले ठैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे